हेलो गाईज मैं हुआ में तो और सुब का स्वाध है ब्लीडिक्स वाईजी में आज हम बनाने वाले हैं कि पिन होल प्रोजेक्टर एक मेगनिफाइंग ग्लास का यूज करते हुए जो की यूज आता है चीजों को थोड़ा बड़ा देखने में जो छोटी चीजे होती हैं दिखाई नहीं देती अच्छे से तो ये वाला जो ग्लास है ये आपको एक सिंपल जोमेंटरी बोक्स में मिल जाएगा या फिर दुकान से भी मिल सकता है और इसमें basically कुछ नहीं होता है एक convex lens होता है जो कि आप देख सकते हैं यहां पर लगा होता है और यही चीजों को magnify करता है इसकी basic property होती है और ये वीडियो एक DIY की तरह है एक science experiment की तरह भी ले सकते हैं बहुत cool चीज होती है कि कैसे हम एक बिल्कुल basic setup के साथ में किसी चीज को project कर सकते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो में पूरा मजा आने वाला है तो फटा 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 शुरू करते हैं रेड़ वाले subscribe बटन को दबा लीजिए उसके बगल में जो घंटी है उसको बजा लीजिए और ब्लेट एक फटाजी की एक और वीडियो का मजा लीजिए साथ ही साथ में cardboard का छोटा टुकडा भी हमें चाहिए तो पहले इस साइड को यहां से हमें gold circle की shape में काटना है जितना इसका टायमेटर है लगबब उतना ही आप चाहें तो इसको एक pen से mark भी कर सकते हैं लेकिन मुझे idea है तो मैं जो है उसको directly ऐसी काटना है तो हमने यहां पर जिस तरीके का circle जो है वो होल बना लिया है और अब जो है हम इस magnifying glass को इसके ऊपर चिपकाएंगे मैं यहां पर इसके अंदर से इस convex lens को निकाल भी सकता था लेकिन मैं सुझ रहा हूं कि इसको पूरा ही ऐसे चिपका देते हैं जिस्ते कि हमारे यह जो ले मैंने यहां पर हमारे lens को चिपका दिया है इस hole के अंदर और यहां पर ध्यान यह रखना है कि जो glue है जो hot glue है वो इसके ऊपर ना लगे हम चाहें तो इसकी जगे कोई और भी चीज का इस्तमाल कर सकते हैं चिपकाने के लिए hot glue के जगे पर हम जो है कोई ऐसे चीज से इसको रोक सकते हैं याने कि finally basically इसको जो है इसके उपर चिपकाए रखना है जो कि hole के अंदर यह lens जो है कुछ इस तरीके से fit हो जाए तो भाई हमारा जो projector है वो basically तयार हो चुका इतना सा ही काम है दूसरा काम हमें रखना है हमारे phone को रखने के लिए यहां पर है मेरा phone जिसको मैं अनलोग कर लेता हूँ तो भाई जो phone है उसको हमें कुछ इस तरीके से इसके अंदर रखना होगा कुछ ऐसे तो इस phone का एक stand बनाना होगा stand बनाने के लिए बिल्कुल basic हमें चाहिए इस तरीके के cardboard guys अगर बात करें इसके working principle की तो यह काम करता है बिल्कुल एक असली projector की तर वो उसको जो है अच्छे से focus कर देता है सामने वाली screen के उपर यहां पर हमें brightness काफी कम मिल रही है क्योंकि बहुत सा reason है यार इस screen की brightness है वो इतनी है जबकि हमने maximum कर रखी थी उसके बावजूद भी जो चीज है वो उतनी clear नहीं दिखेगी क्योंकि brightness कम है और साथ ही साथ मे एक दिक्कत ये भी आती है कि अगर हम इसमें कोई movie चलाता है ना तो phone उसको अपने आप उल्टा कर देता है और हमें इसके अंदर वो चीज़ inverted दिखती है यानि कि अगर एक गाना चल रहा है तो वो गाना बिल्कुल उल्टा दिखेगा आपको जो सर है वो नीचे तो वाई ये जो है एक basic projector इसी तरीके से काम करता है जो असली वाला projector होता है जो की normally commercial यूज होता है जैसा भी यूज होता है उसमें क्या होता है कि ये जो screen है ये पहले ही उल्टी लगी होती है जिससे कि जो उसकी image है वो सिधी बनती है तो वाईस finally हमारा जो setup है वो तयार है और मैंने जो phone है उसके stand को हटा दिया क्योंकि वो थोड़ी जादा space ले रहा था और अच्छे से focus नहीं हो बारा था तो अब जो phone है वो सिर्फ रखा हुआ है डब्बे के अंदर ही तो वाईस आप यहाँ पर देख सकते ही जो screen है उसको हमने project किया हुआ है इस wall के उपर और जैसे ही हम इसमें कोई चीज चलाते हैं तो वह चीज भी आँपर चलने लगी दिया पर बस इतना है कि जो चीज है वह थोड़ी सी डल लगेगी आपको देखे एक video जो है वह चल रही है लेकिन दोश्तों असली में जो है इतना डल भी नहीं है यही में जितना आपको जाता हूँ जिसे कि आपको थोड़ा बढ़िया से जो है दिखे कि किस तरीगे जो प्रोजेक्ट है वो हो रहा है यहां पर और आप यहां पर जो है देख सकते हैं clearly की चीजें जो है आपको screen पर दिख रही है तो अब जो है मैं light चालू कर रहा हूँ जिसके आपको जो है दिख रहा था तो अब जो है मैं अपना हाथ यहां पर रखूँगा और यह जो लाइट है इसको बंद कर दूँगा तो आपको फिर से जो है स्क्रीन दिखने लग जाएगा ущly जो mobile है उसके brightness कम हो गई यहां पर तो इसको जो है फिर से सभी कर देते हैं और यहां पर फिर से वही चीजर करके देखते हैं तो आपको यहां पर मेरा हाथ दिखनाए होगा आपके सामने light में जलाता हूँ तो आप यही है और पीछे आपको नहीं दिखनाटगे को लाइट की brightness कपी जाधा है लेकिन light में फिर सिबन करता हूँ तो यह स्क्रीर है वो आपके यहीं पर है इसका मतलब जो स्क्रीन है वो वास्ताव में प्रोजेक्ट हो रही है और मैं अगर आपको फोन दिखाऊंगी फोन कहां पर है तो भाई फोन है कुछ ही यहां पर इस वाली तरफ में जो कि आप देख सकते हैं वाँ पर रखा हुआ है बिल्कुल हाई ब्राइटनेस में तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी है तो जरू से लाइक किजीगा शियर कीजीगा और हमारे चैनल ब्लीड एक्स वाईजी को जरू से सब्सक्राइब जीगा दुस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके की और डियाई वाई की वीडियो बनाई जाए या फिर क्या बनाया जाए आपको ऐसा लगता है कोई चीज तो जरू से में बता दीजिया कोशिश करूँगा बनाने की हलागी सारी जीन तो नहीं बना पते लेकिन फिर भी अगर कुछ अच्छा टॉप आप बताएंगे तो जरू से बनाएंगे तो चली फिर मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत चल तब तक के लिए नमस्कार